इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को एस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. DVM Tablet एक combination दवा है जिसका इस्तेमाल पेट में दर्द के इलाज के लिए किया जाता है. यह पेट और गट की मानसपेशियों को आराम देकर पेट में दर्द, ब्लोटिंग, असुविधा और एंठन को कम करने के लिए असरदार धंग से काम करता है. यह उन विशेश chemical मेसेंजरों को भी ब्लॉक करता है जिसकी वजह से दर्द और असहज़ता महसूस होती है. DVM टैबलेट को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार भोजन के साथ लिया जाता है. दोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं, तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. अपनी हेल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित इससे प्रभावित हो सकती हैं. The most common side effects are diarrhea, nausea, vomiting, stomach pain, dryness in mouth, loss of appetite, feeling thirsty, and heartburn. इन में से अधिकांश स्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इन में से किसी भी side effect को लेकर चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें. इससे चक्कर आने और उनीन अपन आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं. इसलिए जब तक आपको यह पता न चल जाए कि दवा आपको किस प्रकार से प्रभावित करती हैं, तब तक driving या मानसिक एकागरता की आवशक्ता वाली कोई भी गतिविधी न करें. यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचे क्यूंकि इस से आपको अधिक चक्कर आ सकते हैं. इस दवा को लेने से पहले, अगर आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रहे हैं या स्तनपान करा रहे हैं, तो आपको अपने डौक्टर को बताना चाहिए. अगर आपको किड़नी से जुड़ी कोई बीम करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.